नमस्का तो आज आपे हम IDFC First Bank के बारे में बात करेंगे और latest update और news के उपर भी नजर डालेंगे IDFC First Bank में जो rally हो चुकी थी वो खत्म हो गई क्या क्योंकि आप आप देख से दिए stock थोड़ा sustain होता हुआ दिखाए दे रहा है क्या rally खत्म हो गई क्या या से correction हो सकता है क्या तो सबसे पहले news देखते हैं फिर उसके उपर बात करेंगे तो IDFC First Bank में कोई खास news नजर नहीं आ रहे फिर भी आप लोग नजर डालोगे चार्ट के उपर तो stock ने काफी बढ़या rally पिछले 10-15 दिनों में देखने को मिले 76 level से stock तो गरिवन 85 level को touch की है 85 के करिवन एक resistance level है stock के लिए तो ये level जो ब्रेक होगी तो stock में थोड़ी तेजी देखने को मिलेगे फर उपर के तरब जो है blue color का line 200 days का moving average है जो कि एक resistance level मानी जाती है तो जो 200 days का moving average को break करेगा stock तब वो एक अच्छी मूँ आने के chances बन सकते है क्योंकि ब्रेक होने के बार stock उपर sustain होगा तो एक अच्छी मूँ आ सकते है recently क्योंकि आप आप देख देख कि important level है जब ये 86 level को breakout मिलता है तो stock 90 level तक तेजी दिखा सकता है और उपर और भी जाने के chances बन सकते है क्योंकि अगर volume अच्छे आ जाए तो stock एक strong breakout डे सकता है volume विक रहते है तो stock फिल से ऐसे breakout होके 80 level तक आने के भी chances बना सकता है तो ही थे latest update IDFC first bank के लिए